नमस्कार चरदीकला टाइम टीवी की टोप 10 खबरों में मैं सुनीत आप सभी का स्वागत करती हूँ पेशें आज की टोप 10 खबरे मुबाइल फोन की कर्ल ड्रोक की समस्य से हम और आप ही परेशान नहीं है बलकि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदिख भी इसकी वज़े से दिखते हुई लिहाज़ प्रधान मंतरी ने टेलेकों में भाग को इस समस्य का तकनिकी हल खोजने के आदेश देते हुए कहा कि मुबाइल फेटरों को ये सुनिश्चित करना होगा कि वे अपने ग्रहकों को चस्तर की संतुष्ट करने वाली सेवाएं दे मुख्यमंतरी वे तरिनमूल कॉंगरिस स्प्रीम और ममतब एनरजी ने अधार पर स्प्रीम कोड के आये इतिहासिक फैंसले का स्वागत करते हुए इसे देश के लोगों की जीट करार दिया ममतब ने ट्वीट कर कहा कि हम माने निया उचितम ने लेके फैंसले का स्वागत करते हैं मुख्यमंतरी ने आगे भी कहा कि देश में भाजपा सरकार के दिन अब खत्म हो गई है इस तेफिक याटिकलों के बीच संकित मिल रहे हैं कि परदेश या ध्यक्ष पद पर फिलहाल अजमाकन ही बने रहेंगे अलबता उनकी मदद के लिए कारेकरिया ध्यक्षों पर ध्यक्षों की एक बड़ी और मजबूत फोज खड़ी की जा सकती है हाला कि अब कोई भी निरने शराज पक्ष के बारी यानि नवरातर में ही होगा मजजित में नवाज पढ़ना इसलाम धरम का अभिन अंग है या नहीं इस बात का फैंसला स्प्रीम कोट करेगा इस केस में दो पहर दो बज़े फैंसला सुनाया जा सकेगा अयुद्याराम जनभुमी मामली में चीरजस्टिक दिपक विश्रा की अध्यक्षिता वाली तीन जज़ों की बेच ने इसी साल 20 जुलाई को इसी केस में अपना फैंसला सुरक्षित रखा था कश्मीर घंटी में आज शिरीनगर शहर के नूर भाग से लेकर दक्षिन कश्मीर के कांजी गुड और सेंटरल कश्मीर के पांचन बड़ ग्राम में तीन अलग लग मुटबेडों में एक अतंक्य और एक नागरिक सम्में दो लोगों की मोथ हो गई जबकि एक सेन्य कर्मी खायल हो गया भारती जिंदा पारटी के रास्टे अध्यक्षमिति शाह आज हरिद्वार पहुंचेंगे शाह दो दिवसिया हरिद्वार प्रवास के दोरान पितांजली योगपीठ के अचारे कुलम के ने परिसर में दुघाटन समारो सम्मेत वे भीन कारिकरम में हिसालेंगे योगभवन में उनका एक बड़ी सबह को सम्मोदित करने का कारिकरम प्रस्तावित है आज प्रवराम की तपस्थली में कामता नाथ और स्वामी कामत गिरी के दर्शिन कर कॉंग्रेस के रास्टे अध्याक्षिराहुल गांदी मध्यपरदेश में सियासी विगुल्फू केंगे सतना जिला अंतरगत चितरकूड शेतर में नुकर सभा के बाद वे सतना मिजन सभा को सम्भोदित करेंगे पी अन्बी घोटाले के मुख्या रोपी और हिरवय पारी में हुल्चोकसी के प्रत्यावर्पन के मामले में विदेश मंत्री सुष्मा सवराज ने अंटिगुआ से मदद मांगी है शुष्मा सवराजने अंटिगुआ एंड बारमूड़ा के विदेश मंतरी एपी चैट ग्रीन से न्यू योर्क में मुलाकात की इस दोरान शुष्मा ने में हुल्चोक सी मामले में उनसे बाचित की प्राष्टे सुरुक्षा शलाकार अजित धोबाल बुदवार को इरान में आतंगबाद के खिलाफ हिच्तेर रननीती तयार करने के लिए आहियोजित बैठक में शामिल हुई इस बैठक में अफगानिस्तान, चीन, इरान और रूस के उचस्तर या धिकारी भी मौजुद थे उन्होंने आतंगबाद का पोशिन करने वालोव उनके समर्थकों को भी अलगल करने के तरीकों पर विचार किया पिहोग के पास गाउन ऐसी के पास से मारकंडा नदी तूटने के कान सैंकड़ों एक फसल जल्मगन हो गई जिसके चलते भारी नुकसान होने के आशंका बनी हुई है तो यह थी आज की डॉप्टन खबरे कल फीर हाजिरों के कुछ नहीं खबरों के साथ तब तक के लिए आग्गे दीजिए नमस्कार